नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा नौ की हिंदी की पाठ्य पुस्तक क्षितिज के काव्य खंड का पांचवा पाठ, ग्राम श्री। यह कविता सुमित्रा नंदन पंत जी द्वारा लिखी गई है। तो कविता को पढ़ने से पहले कवि के जीवन पर प्रकाश डाल लेते हैं। सुमित्रा नंदन पंत का जन्म उत्तरांचल के अल्मोड़ा ज़िले के कौसानी गाँव में सन 1900 में हुआ। उनकी शिक्षा बनारस और इलाहाबाद में हुई थी। आज़ादी के आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के आह्वान पर उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया। छायावादी कविता के प्रमुख स्तंभ रहे सुमित्रा नंदन पंत का काव्य क्षितिज 1916 से 1977 तक फैला है। सन 1977 में उनका देहावसान हो गया। वे अपनी जीवन दृष्टि के विभिन्न चरणों में छायावाद, प्रगतिवाद और अरविंद दर्शन से प्रभावित हुए। वीणा, ग्रंथि, गुंजन, ग्राम्या, पल्लव, युगांत, स्वर्ण किरण स्वर्णधूलि, कला और बूढ़ा चाँद, लोकायतन, चिदम्बरा आदि उनकी प्रमुख काव्य कृतियाँ हैं। उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार और सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पंत की कविता में प्रकृति और मनुष्य के अंतरंग संबंधों की पहचान है। उन्होंने आधुनिक हिंदी कविता को एक नवीन अभिव्यंजना पद्धति एवं काव्य भाषा से समृद्ध किया। भावों की अभिव्यक्ति के लिए सटीक शब्दों के चयन के कारण उन्हें शब्द शिल्पी कवि कहा जाता है। उन्होंने अपनी कविताओं में खड़ी भाषा का प्रयोग किया और संस्कृत के शब्दों का भी बहुलता से उनके काव्य में प्रयोग किया गया है। अब कविता के बारे में। ग्रामसी कविता में पंत ने गाँव की प्राकृतिक सुषमा और समृद्धि का मनोहारी वर्णन किया है। खेतों में दूर दूर तक फैली लहलहाती फ़सलें, फल फूल से लदी पेड़ों की डालियाँ और गंगा की सुंदर रेती कवि को रोमांचित करती हैं। उसी रोमांच की अभिव्यक्ति है यह कविता। ग्राम श्री, गाँव की शोभा। आइए कविता को पढ़ लेते हैं। फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली, लिपटी जिससे रव की किरणें चांदी की सी उजली जाली। तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर है रहा झलक, श्यामल भूतल पर झुका हुआ नभ का चिर निर्मल नील फलक।
तो प्रस्तुत पंक्तियों में कवि गाँव की शोभा का वर्णन करते हुए कह रहे हैं, फैली खेतों में दूर तलक, यानी कि खेतों में दूर दूर तक मखमल की कोमल हरियाली, मखमल के समान कोमल हरियाली फैली हुई है। लिपटी जिससे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली। इस हरियाली के ऊपर सूर्य की किरणें पड़ रही हैं और वे ऐसी लिपटी हुई प्रतीत हो रही हैं, मानो हरियाली के ऊपर चांदी की एक उजली सी जाली फैला दी गई हो। तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर है रहा झलक। तिनके, जो छोटे छोटे पौधों के तिनके हैं, उनका जो हरा हरा तन है, उसमें ओस की बूंदें पड़ी हुई हैं। तो कवि कह रहे हैं कि वे ओस की बूंदें उन पत्तों के ऊपर तैर रही हैं, कभी ऊपर कभी नीचे लुढ़क रही हैं। उस पर जब सूर्य की किरणें पड़ती हैं तो ओस की बूंदें पारदर्शी होने के कारण वो जो ओस की बूंदें हैं वो हरे रंग की दिखाई दे रही हैं और ऐसा लग रहा है मानो उन तिनकों के हरे हरे तन पर जो हरे रंग का जो रुधिर है, अर्थात जो रक्त है, वो हिलकर झलक रहा है, अर्थात दिखाई दे रहा है, हिलता हुआ दिखाई दे रहा है। श्यामल भूतल पर झुका हुआ नभ का चिर निर्मल नील फलक। श्यामल का अर्थ होता है हरा भरा। हरे भरे भूतल पर, यानी कि पृथ्वी पर आसमान का जो निर्मल और चिर अर्थात दीर्घकालिक या बहुत लंबे समय से जो नीला पटल है, फलक का अर्थ होता है पटल। फलक का एक अर्थ आकाश भी होता है और फलक का एक अर्थ होता है पटल। तो आसमान का जो नीला पटल है वह निर्मल है और ऐसा प्रतीत हो रहा है कि वह हरी भरी धरती को अपनी बाहों में भरने के लिए नीचे की ओर झुका हुआ है। रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गेहूँ में बाली, अरहर सनई की सोने की किंकिणियाँ हैं शोभाशाली। उड़ती भीनी तैलाक्त गंध, फूली सरसों पीली पीली, लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली तीसी नीली। इन पंक्तियों में गाँव की शोभा का वर्णन करते हुए जो कवि हैं वो कह रहे हैं कि जो वसुधा है, अर्थात ये जो धरती है, वो रोमांचित हुई सी प्रतीत हो रही है। और अपने उस रोमांच को दिखाने के लिए जो गेहूँ हैं और जो जौ हैं उनमें बालियाँ आ चुकी हैं, यानी कि वो विकसित होने शुरू हो गए हैं। पृथ्वी के रोमांच के कारण जौ और गेहूँ में बाली आ गए हैं और वे विकसित होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अरहर सनई की सोने की किंकिड़ियाँ हैं शोभाशाली। अरहर और सनई। सनई एक प्रकार का रेशेदार पौधा होता है जिसके रेशों से रस्सियाँ बनाई जाती हैं। तो उन अरहर और सोने, सनई की जो किंकिड़ियाँ हैं, किंकिड़ियाँ अर्थात करधनी होती है, जो काव कमर में बांधा जाने वाला कमरबंद होता है, उसमें जो घुंघरू लगे होते हैं, उन्हें कहा जाता है किंकिड़ियाँ। तो वह ऐसा लग रहा है कि अरहर और सोने की कमरबंद पहनकर ये जो धरती है, वह बहुत ही शोभाशाली अर्थात बहुत ही सुंदर लग रही है। उड़ती भीनी तैलाक्त गंध, पीली सरसों, सॉरी, फूली सरसों पीली पीली। जो सरसों है, वह पीली रंग की हो गई है। सरसों का पेड़ जब उगता है तो वो हरे रंग का होता है और उस, फिर उसमें पीले फूल आते हैं। और जब पीले फूल आने शुरू हो जाते हैं, अर्थात सरसों का पकना शुरू हो गया है। तो जो फूली हुई सरसों है, वह पीली पीली है और उसमें से भीनी सी तैलाक्त मतलब तेल से युक्त गंध उड़ रही है। सो, सरसों की जो गंध है, वो तेल से युक्त गंध वह उड़ती हुई वातावरण में फैल रही है। लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली सी नीली। और उसके साथ साथ हरित धरा से यानी कि हरी भरी जो धरती है, उसमें से नीलम की एक कली, नीलम की कली यहाँ पर बोला गया है अलसी के फूल को, जो नीले रंग का होता है तो उसकी एक कली जो है वह नीले रंग की है और वह नीलम की कली के समान धरती के भीतर से झांकने लगी है, यानी कि नीलम के फूल भी खिलने लगे हैं। रंग बिरंगे फूलों में रिलमिल हंस रही सखियाँ मटर खड़ी, मखमली पेटियों सी लटकी छीमियाँ छिपाए बीज लड़ी। फिरती है रंग रंग की तितली, रंग रंग के फूलों पर सुंदर, फूले फिरते हैं फूल स्वयं उड़ उड़ वृंतों से वृंतों पर। इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि रंग रंग के जो फूल हैं, यानी कि अलग अलग रंग के जो फूल हैं, उसमें जो मटर की सखियाँ हैं, यानी कि मटर जो हैं, वह खड़ी हो गई हैं और हंस रही हैं। यानी कि विभिन्न प्रकार के रंग, रंगों से युक्त जो मटर है, अपनी सखियों के साथ में खड़ी होकर हंस रही है और घुल मिल रही है। मखमली पेटियों सी लटकी छीमियाँ छिपाए बीज लड़ी।
और उन मटरों की जो पेटियाँ हैं या उनके जो गुच्छे हैं, वो ऐसे लटक रही हैं, मानो वो मखमली पेटियाँ हैं और वह अपने भीतर बीजों की लड़ियों को छिपाए हुए हैं। फिरती है रंग रंग की तितली, रंग रंग के फूलों पर सुंदर। और जब पूरे वातावरण में तरह तरह के सरसों, मटर, नीलम आदि कई तरह के फूल जब खेतों के बीच में लहलहा रहे हैं तो इन फूलों के ऊपर अलग अलग रंग की तितलियाँ फिर रही हैं, अर्थात घूम रही हैं। वह इन रंग बिरंगे सुंदर फूलों के ऊपर रंग बिरंगी तितलियाँ फूल फिर रही हैं, अर्थात घूम रही हैं। फूले फिरते हैं फूल स्वयं उड़ उड़ वृंतों से वृंतों पर। जो ऐसे प्रतीत हो रहे हैं, मानो जो फूल है, वह ही एक टहनी से दूसरी टहनी पर उड़ उड़ कर घूम रहे हैं, फिर रहे हैं। अर्थात वो तितलियाँ भी रंग बिरंगी हैं, फूल भी रंग बिरंगे हैं। तो कवि यहाँ पर कहते हैं कि ऐसा लग रहा है मानो तितलियाँ नहीं, बल्कि फूल ही एक पेड़ से या एक टहनी से दूसरी टहनी पर उड़ते हुए घूम रहे हैं। अब रजत स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्र तरु की डाली, झर रहे ढाक पीपल के दल, हो उठी कोकिला मतवाली। मैके कटहल मुकुलित जामुन, जंगल में झरबेरी झूली, फूड़े आड़ू नींबू दाड़िम, आलू गोभी बैगन मूली। तो कवि कह रहे हैं, अब रजत स्वर्ण मंजरियों से, रजत का अर्थ होता है चांदी, स्वर्ण का अर्थ होता है सोना। मंजरी होता है जो आम में बौर आ जाते हैं, उन्हें बोलते हैं मंजरी। तो अब सोने और चांदी की मंजरियों से आम्र तरु अर्थात आम के पेड़ की डालियाँ लद गई हैं। आम के पेड़ की डालियाँ अब सोने और चांदी के बोरों से लद गई हैं। झर रहे ढाक पीपल के दल, हो उठी कोकिला मतवाली। ढाक और पीपल के जो दल हैं वो झरने लगे हैं, यानी कि गिरने लगे हैं। यानी कि आम के पेड़ों में तो बौर आ रही हैं, लेकिन ढाक और पीपल के जो दल हैं वह टूटकर गिरने लगे हैं। झरना अर्थात टूटकर गिरना। हो उठी कोकिला मतवाली, और जो कोयल है वो मतवाली हो गई है, यानी कि अपने मदमस्त स्वर में गाने लगी है। महके कटहल मुकुलित जामुन, जंगल में झरबेरी झूली। जो कटहल हैं वो महकने लगे हैं, कटहल पकने लगे हैं, जिससे एक तरह की महक अर्थात खुशबू आ रही है। मुकुलित जामुन, और जो जामुन है वो अध खिला हो रहा है। जंगल में झरबेरी झूली, और जो जंगल है वहाँ पर झरबेर झूलने लगे हैं, अर्थात जरबेर बहुत अधिक मात्रा में लटक रहे हैं। फूले आड़ू दाड़िम नींबू, आलू गोभी बैगन मूली। और आड़ू, नींबू, दाड़िम, आलू, गोभी, बैगन और मूली ये सब फूलने लगे हैं, अर्थात पकने लगे हैं। पीले मीठे अमरूदों में अब लाल लाल चित्तियाँ पड़ी, पक गए सुनहले मधुर बेर, अवली से तरु की डाल जड़ी। लह लह पा, पालक मह मह धनिया, लौकी औसे फली फैली, मखमली टमाटर हुए लाल मिर्चों की बड़ी हरी थैली। अब कवि कह रहे हैं कि पीले और मीठे जो अमरूद हैं उनमें लाल लाल चित्तियाँ पड़ गई हैं। चित्तियाँ अर्थात लाल लाल धब्बे पड़ गए हैं। ऐसा कब होता है? जब अमरूद पकने शुरू हो जाते हैं, अर्थात अमरूद पकने लगे हैं। पीले मीठे अमरूदों में लाल लाल चित्तियाँ पड़ने का अर्थ अमरूद पकने लगे हैं। पक गए सुनहले मधुर बेर, और जो मधुर बेर हैं, मीठे बेर हैं और सुनहले हैं, वे पकने लगे हैं। अवली से तरु की डाल जड़ी, और अवली जो आंवले का छोटा सा, छोटे आंवले का जो होता है उसको कहते हैं अवली। तो अवली से पेड़ की जो डालें हैं वो जड़ गई हैं, अर्थात उसमें आंवल आंवल आंवले लग गए हैं। लहलह पालक, पालक लहलहाने लगा है। महमह धनिया, धनिया परिपक्व हो गया है और महकने लगा है। लौकी और सेम फली फैली, लौकी और सेम जो है वह फल गई हैं, अर्थात उसमें फल लगने लगे हैं लौकी के और सेम के, और फैली अर्थात उनकी जो बेलें हैं वह फैलने लगी हैं। मखमली टमाटर हुए लाल, मिर्चों की बड़ी हरी थैली। जो मखमली टमाटर हैं वो लाल रंग के हो गए हैं, अर्थात पक गए हैं। मिर्चों की बड़ी हरी थैली, और जो मिर्च हैं वे एक बड़ी सी हरी थैली के समान पेड़ों में लद गए हैं। बालू के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती, सुंदर लगती सरपत छाई, तट पर तरबूजों की खेती। उंगली की कंघी से बगुले, कंगली कलंगी संवारते हैं कोई, तिरते जल में सुरखाब, पुलिन पर मगरौठी रहती सोई। अब इस पद्यांश में गंगा के किनारे का वर्णन किया गया है।
अभी तक हम खेतों में उग रहे फस फ़सलों या फलों के बारे में हम पढ़ रहे थे। अभी हम पढ़ रहे हैं गंगा के तट के बारे में। तो देखो गंगा तट का कैसा वर्णन किया है। बालू के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती। गंगा की जो सतरंगी रेती है, यानी कि जो रेत है वो सतरंगी दिखाई दे रही है। क्यों दिखाई दे रही है? क्योंकि रेत जो है वो पानी से भीगी हुई है और पानी से भीगा होने के कारण जब उसमें सूर्य के प्रकाश पड़ते हैं तो वे अलग अलग रंग के दिखाई देते हैं। तो जो गंगा की सात रंगों से युक्त जो रेत है, उसमें जो निशान बने हुए हैं, यानी कि जो सांपों के समान जो निशान बने हुए हैं, वो ऐसे प्रतीत हो रहे हैं, यानी कि जैसे कि वहाँ से वहाँ पर बालू के सांप बने हुए हों। सुंदर लगती सरपत छाई तट पर तरबूजों की खेती। और जो सरपत है, अर्थात जो घास पात है, वो बहुत ही सुंदर लग रही है और तट पर तरबूजों की खेती, और जो तरबूजों की खेती है, यानी कि तरबूजों की खेती और जो घास पात तट पर लगी हुई है, छाई हुई है, बिछी हुई है, वह बहुत ही सुंदर लग रही है। अंगुली की कंघी से बगुले कलगी सवारते हैं कोई, तिरते जल में सुरखा पुलिन पर मगरौठी रहती रोई। अंगुली की कंघी से बगुले, और जो बगुले हैं वे अपने सर को अपनी अंगुलियों से कंघी के की तरह कर रहे हैं, अर्थात अपने सर को खुजा रहे हैं। कलंगी संवारते हैं कोई, ऐसा लग रहा है कि वो अपने लंबे लंबे बालों को संवार रहा हो। बगुले अपने सर पर अपनी अंगुलियों से कंघी कर रहे हैं, अर्थात अपने सर को खुजा रहे हैं, लेकिन वो बगुले ऐसे लग रहे हैं जैसे कि कोई अपने लंबे लंबे बालों को क्या कर रहा है, संवार रहा हो। तिरते जल में सुरखाब, जो जल है उसमें सुरखाब तिर रहे हैं, तिरना अर्थात तैरना, जल में सुरखाब तैर रहे हैं। सुरखाब अर्थात चक्रवाक एक पक्षी होता है, उसे सुरखाब बोला जाता है। तो सुरखाब जो है वो जल में तैर रहे हैं और जो मगरौठी है, ये भी एक तरह का पक्षी है, वह पुलिन पर यानी कि तट पर सोया हुआ है। हसमुख हरियाली हिम आतप सुख से अलसाए से सोए, भीगी अधियाली में निसिम की, तारक सपनों में से खोए। मरकट डिब्बे सा खुला ग्राम, जिस पर नीलम नभ आच्छादन, निरुपम हिमांत में स्निग्ध शांत, निज शोभा से हरता जनमन। अब कवि कह रहे हैं कि जो हरियाली है वो हंसमुख लग रही है, हंसती हुई सी प्रतीत हो रही है। हिम आतप, हिम मतलब सर्दी का मौसम, आतप मतलब धूप। सर्दी की धूप में जो हरियाली है वो हंसती हुई सी प्रतीत हो रही है। सुख से अलसाए से सोए, और ऐसी लग रही है वह उस सर्दी की धूप में सुख का अनुभव कर रही है और वह आलस्य से सोई हुई है। भीगी अधियाली में निसकी तारक सपनों में से खोए, और इस तरह से जो रात में, जो रात के अंधेरे में इस तरह से जो भीगा हुआ है वातावरण, पूरी तरह से ओस की बूंदों से जो वातावरण भीगा हुआ है, उसमें ऐसा प्रतीत हो रहा है जो तारक हैं, यानी कि जो तारे हैं वो सपनों में कहीं खोए हुए हैं, यानी कि जो ओस की बूंदें हैं वो तारों के समान दिखाई दे रही हैं, चमकती हुई सी दिखाई दे रही हैं। और ऐसा लग रहा है कि इस भीगी हुए रात के अंधेरे में ये जो तारे हैं वो अपने सपनों में कहीं खोए हुए हैं। मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम जिस पर नीलम नभ आच्छादन। मरकत के डिब्बे के समान अर्थात पन्ना के डिब्बे के समान ये जो खुला हुआ गांव है और जिस पर नीलम रूपी, नीलम भी एक रत्न होता है, नीले रंग का रत्न होता है, तो जो नीलम के रत्न के समान जो आसमान है वो आच्छादित हो रहा है अर्थात फैला हुआ है। यानी कि पन्ना के डिब्बे के समान ये जो गांव है वो खुला हुआ है और उसके ऊपर नीलम के रत्न के समान आसमान फैला हुआ है। निरुपम हिमांत में स्निग्ध शांत निज शोभा से हरता जनमन। इस अद्भुत हिमांत, हिमांत मतलब जहाँ पे हिम अर्थात शीत ऋतु का अंत हो चुका है, ऐसे अद्भुत स्निग्ध शांत यानी कि कोमल प्रेम से युक्त शांत माहौल में, ऐसे अद्भुत जहाँ कोमल प्रेम से युक्त शांत सर्दी के बाद के समय में यह गांव निज शोभा से हरता जनमन, अपनी शोभा से, अपने सौंदर्य से जन मन अर्थात लोगों के मन को हरता है अर्थात आकर्षित कर लेता है। तो इस प्रकार से सुमित्रा नंदन पंत जी ने गांव की शोभा का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। आशा है आपको भाव समझ में आया होगा। धन्यवाद।